तो बेसिकली जब कॉमर्स की बात करते हैं, Accounts की बात करते हैं, अकाउंटिंग, कई सारे स्टूडेंट्स जो कॉमर्स पढ़ते हैं उनके लिए फोबिया भी होती है, क्योंकि उनको एंट्रियां बनाना नहीं आता प्रॉपर, और बहुत मेहनत करते हैं, बहुत टीचर लोग भी सिखाते हैं, फिर भी वो एंट्री नहीं बना पाते। जबकि सबसे आसान चीज़ है बिजनेस में एंट्री करना। अकाउंटिंग में अकाउंटेंट क्या करता है, डे टू डे ट्रांजैक्शन को अपनी लैंग्वेज में बना के उतारता है, लिखता है। इसे अकाउंटिंग एंट्री कहते हैं। क्या कहते हैं? Accounting entry. अब आपने सुना होगा कि आधुनिक जो अकाउंटिंग है, मॉडर्न अकाउंटिंग, ठीक है, पहले क्या होता था, सिंगल एंट्री सिस्टम चला करता था एक समय तक। किसकी पॉपुलैरिटी थी? सिंगल एंट्री सिस्टम की। और आज की तारीख में पूरी दुनिया में डबल एंट्री सिस्टम चलता है। क्या चलता है? Double entry system. Double entry system. थोड़ा सा दिक्कत कर रहा है। सिंगल एंट्री और डबल एंट्री सिस्टम। अब देखो सिंगल एंट्री में और डबल एंट्री में क्या फर्क है। जैसे यहां पर अगर मैं बात करूं, बैंक में पैसे जमा कराए, बैंक में कैश डिपॉजिट कराया पांच हजार रुपये, ये है सिंगल एंट्री सिस्टम। आपने ऐसे लिख दिया, और ऐसे कोई भी लिख सकता, कोई भी लिख सकता है, उसके लिए कॉमर्स उसको आना जरूरी नहीं है। जो भी हो रहा है बिजनेस में लेन देन उसको अपने हिसाब से लिखना। लेकिन इसको एक अकाउंटेंट या अकाउंटिंग पढ़ा हुआ बच्चा कैसे लिखेगा? Bank account debit five thousand to cash, five thousand, bank to cash five thousand. ये डबल एंट्री सिस्टम कहलाता है, जहां पर आपने उसी लाइन को दो टुकड़ों में बांट दिया, एक टुकड़ा आपका डेबिट हो गया, एक टुकड़ा आपका क्रेडिट हो गया। अब ये ऐसे अंदाज मार नहीं हुआ है, इसको आप कोई भी कॉमर्स पढ़े हुए बच्चे से बोलोगे वो यही एंट्री बोलने वाला है, तो ये अंदाज मार नहीं हुआ है, इसके पीछे क्या है? रूल्स है। क्या है? रूल्स, नियम है। क्या है? नियम। अब वो नियमों पे हम अभी आज की इस क्लास में चर्चा करने वाले हैं, ठीक है, कि क्या नियम है अकाउंटिंग में चीजों को डेबिट करने के और क्रेडिट करने के। तो डेबिट क्रेडिट के रूल पर हम लोग डिस्कस करते हैं कि डेबिट और क्रेडिट के रूल्स देखते हैं हम लोग, ठीक है। डेबिट क्रेडिट के रूल्स को समझना है तो आपको पहले Accounts के नेचर को समझना होगा, अकाउंटिंग में क्या-क्या चीजों को हमें लिखना होता है। अब देखिए, अकाउंटिंग में आप कोई भी व्यक्तियों से जो लेन देन होते हैं तो आप पर्सन को Accounts में लिखते हैं, किसी से कुछ लेना है, किसी को कुछ देना है, पर्सन्स व्यक्ति, यानी Accounts तीन प्रकार के होते हैं। व्यक्तियों के जो Accounts होते हैं उन्हें personal account कहते हैं। क्या कहते हैं? Personal account. दूसरी चीज होती है वस्तुएं, गुड्स और एसेट्स, वस्तुएं, उन्हें हम real account कहते हैं, वस्तुगत खाते, वस्तुएं। तीसरी चीज होती है खर्चे, इनकम, आय और खर्चे, आय व्यय, इनकम और एक्सपेंसेस, इनकम और एक्सपेंसेस, आय और व्यय, इसे हम नॉमिनल अकाउंट कहते हैं। तो अकाउंट तीन प्रकार के होते हैं, कौन कौन से? पर्सनल, रियल और नॉमिनल अकाउंट। पर्सनल, रियल और नॉमिनल, याद रखना, ठीक है, पर्सनल, रियल और नॉमिनल। अब किसे डेबिट करते हैं, किसे क्रेडिट करते हैं, याद रखिएगा, ध्यान से देखना। सबसे पहले व्यक्तियों की बात करते हैं।
फिर वस्तुओं पर बात करेंगे, फिर हम इनकम और एक्सपेंसेस पे बात करेंगे। तो देखिए, व्यक्तियों का बिजनेस में दो रोल होता है, या तो वो रिसीव करेंगे कुछ ना कुछ बिजनेस से, रिसीवर प्राप्त करने वाले, कि रामलाल को माल बेचा तो रामलाल प्राप्त करने वाला है, सोहनलाल को ये कंप्यूटर बेचा तो सोहनलाल प्राप्त करने वाला है। तो या तो वो रिसीवर होंगे या वो गिवर होंगे। याद रखिए कौन कौन सी भूमिका में होते हैं व्यक्ति, रिसीवर और गिवर। ठीक है, वस्तुएं दो भूमिका में होती है, जैसे ये रिसीवर को हिंदी में कहते हैं प्राप्त करने वाला, गिवर मतलब देने वाला। ठीक है, वस्तुएं दो प्रकार की होती है, मतलब वस्तुओं का दो रोल होता है बिजनेस में, या तो वो बिजनेस में आती है जब हम खरीद के लेके आते हैं, या वापस जाती है या कम होती है, किसी अन्य वजह से भी कम हो सकती है। तो या तो वो बिजनेस में व्हाट कम्स इन आएगी या बिजनेस से जाएगी, व्हाट गोज आउट, आने वाली वस्तुएं या बढ़ने वाली वस्तुएं या फिर जाने वाली वस्तुएं। याद रखिएगा, समझ रहे हो? जब भी बिजनेस में बढ़ेगी या आएगी उसे डेबिट करना है, जाएगी तो क्रेडिट करना है। अच्छा देखिए, रिसीवर को हमेशा डेबिट करेंगे हम, नियम है। जो वस्तुएं बिजनेस में आएगी उसे भी हम डेबिट करेंगे, ये भी नियम है, याद रखिएगा। और नॉमिनल अकाउंट में दो चीजें होती है, एक्सपेंसेस यानी खर्चे और इनकम यानी आय। याद रखिएगा, खर्चों को हमेशा डेबिट करते हैं। तो डेबिट किसे करते हैं आप देख सकते हैं, किसे करते हैं डेबिट? जो व्यक्ति बिजनेस से कुछ भी प्राप्त कर रहा है उसे हम डेबिट करेंगे।
जब वस्तु बिजनेस में आएगी हम उसे डेबिट करेंगे, जब कोई खर्चा होगा तो हम उसे डेबिट करेंगे, एक्सपेंस होगा तो हम उसे क्या करेंगे, डेबिट करेंगे। तो ये हमेशा ध्यान रखना, डेबिट एंट्री में कौन सा पार्ट होगा, ये पार्ट होगा। किसी भी ट्रांजैक्शन को जब आप पढ़ोगे तो उस ट्रांजैक्शन में से Accounts आपको ऑटोमेटिक नजर आएंगे, हाईलाइट होते हुए नजर आएंगे। उन Accounts को आपको सिर्फ इस, इस तरीके से सोचना है कि क्या हो रहा है, किसे मैं डेबिट करूं, किसे क्रेडिट करूं, ऑटोमेटिक ही नजर आएगा कि यार इसको डेबिट करना, इसको क्रेडिट करना। एक एंट्री में, एक ट्रांजैक्शन में, एक ट्रांजैक्शन में कम से कम दो Accounts नजर आएंगे ही आएंगे। उसमें से एक डेबिट होगा एक, और बस फिर आपको खाली उस डेबिट वाले को डेबिट में लिखना है, क्रेडिट वाले को क्रेडिट में लिखना है। दोनों अकाउंट, दोनों अमाउंट मैच हुए, एंट्री कंप्लीट। अकाउंटिंग एक भाषा है, लैंग्वेज है, बिजनेस ट्रांजैक्शन को लिखने की लैंग्वेज कि कैसे लिखते हैं उसको। और अगर ये खेल आ गया समझ में तो अकाउंटेंट बन जाओगे आराम से। खाली ये छह चीजें याद रखनी, कौन कौन सी, इतना सा याद रखना है। पा-, पाने वाले को डेबिट करते हैं, आने वाली वस्तु को डेबिट करते हैं और खर्चों को डेबिट करते हैं। देने वाले को क्रेडिट करते हैं, गिवर को, जाने वाली वस्तु या कम होने वाली वस्तु को क्रेडिट करते हैं, और इनकम को हमेशा क्या करते हैं, क्रेडिट करते हैं। याद रखिएगा, ये डेबिट और क्रेडिट के नियम बन गए। क्या बन गए? डेबिट क्रेडिट के रूल बन गए। अब देखिए, हम लोग Accounts, आ, की एक फाइल बनाते हुए चल रहे थे, तो मैंने एक फाइल बनाई थी फंडामेंटल ऑफ Accounts की, जिसमें लास्ट क्लास में हमने डिस्कस किए थे ट्रांजैक्शन और इवेंट। अब आज की क्लास में हम क्या डिस्कस कर रहे हैं? Types of Accounts. क्या डिस्कस कर रहे हैं? Types of Accounts. Accounts कितने प्रकार के होते हैं? अभी अभी आपको मैंने बताया कितने प्रकार के होते हैं, तीन प्रकार के होते हैं। Accounts कितने प्रकार के होते हैं? तीन प्रकार के होते हैं। कौन कौन से तीन प्रकार? पर्सनल Accounts, पर्सनल यानी व्यक्तियों के अकाउंट, नाम से पता चल रहा है। real Accounts, वस्तुओं के Accounts, है ना, और नॉमिनल Accounts. नॉमिनल यानी न तो व्यक्ति है न वस्तु है, खर्चे आय जिनका खुद का कोई स्वरूप नहीं होता एक तरह से, न तो वो व्यक्ति होते न वस्तु होती है। बिजनेस में कोई खर्चा किया, बिजनेस में कोई लॉस हुआ, बिजनेस में कोई इनकम हुई, बिजनेस में कोई प्रॉफिट हुआ, बिजनेस में किसी अन्य प्रकार से कोई प्राप्ति हुई, तो नॉमिनल अकाउंट याद रखिएगा, ठीक है। पर्सनल अकाउंट हमेशा पर्सन्स के होते हैं। किसके होते हैं? Person, persons. real account हमेशा थिंग्स, वस्तुओं के होते हैं।
और नॉमिनल अकाउंट हमेशा एक्सपेंसेस ऑब्लिक इनकम के होते हैं, याद रखिएगा। अब इसमें यह भी याद रखने की जरूरत है कि अब जैसे Type of Accounts में हमने देख लिया कि भैया तीन तरह के अकाउंट होते हैं। कितनी तरह के अकाउंट होते हैं? तीन तरह के। अब सबसे पहले हम personal account पे चर्चा करते हैं। किस पे? Personal accounts. ध्यान से देखिएगा। अब personal account वापस तीन तरीके के होते हैं, याद रखिएगा। कितने तरीके के होते हैं? तीन तरीके। Personal account किसके होते हैं? व्यक्तियों के। व्यक्ति वापस तीन प्रकार के हो सकते हैं, बताओ कौन कौन से? सर पुरुष, महिला, नहीं, जेंडर नहीं है। अकाउंटिंग में जेंडर को कोई लेना देना नहीं है, ध्यान देना, ठीक है। तीन तरह के व्यक्ति हो सकते हैं। एक होता है नेचुरल पर्सन। कौन सा? Natural person. नेचुरल यानी प्राकृतिक व्यक्ति। आप और मैं कौन है? अरुण कुमार शर्मा एक नेचुरल पर्सन, समझ रहे हो? तो किसी भी बिजनेस में किसी इंडिविजुअल पर्सन का, नेचुरल का मतलब यहां पर मैं लिख देता हूं इंडिविजुअल, एकल व्यक्ति का कोई रोल होता है, वो नेचुरल पर्सन कहलाते हैं। जैसे ये राम, ये श्याम, ये मोहन, ये सोहन, ये सीता, गीता, ये सब नेचुरल पर्सन। क्या नाम है? Giraj natural person, Naina natural person, Jyoti natural person, नहीं गौरव नेचुरल पर्सन, हम सब नेचुरल पर्सन। अब आप सोचो कि मैं बिजनेस कर रहा हूं और मेरी बिजनेस में भी अकाउंटिंग होती है, और आप जब मुझे कोई फीस लेके आके देते हो या मुझे आपसे कोई फीस लेनी होती है, तो आपका और आपका मेरी बिजनेस में रोल क्या है? नेचुरल पर्सन का रोल। और अगर आपने मुझे कुछ दिया तो आप देने वाले हो गए, गिवर, गिवर को क्रेडिट करते हैं। तो मैं अगर एंट्री करूंगा तो आपको क्रेडिट करूंगा, मैं आपको कुछ दूंगा तो आप रिसीवर हो गए, आपको मैं मेरी बुक्स में क्या करूंगा? डेबिट करूंगा। नेचुरल पर्सन का बिजनेस में अगर कोई रोल है तो दो, दो रोल ही हो सकते हैं, या तो देने वाला या लेने वाला, प्राप्त करने वाला या देने वाला, राइट, गिवर या रिसीवर। दूसरी तरीके के पर्सन हो सकते हैं आर्टिफिशियल पर्सन। कौन से? Artificial person. आर्टिफिशियल पर्सन कौन होता है? जैसे बैंक्स आर्टिफिशियल पर्सन है, है ना यार। आज तो मैं आईसीआईसीआई बैंक से मिलने जा रहा हूं, तो आईसीआईसीआई बैंक का कोई अस्तित्व है क्या? आप उससे, उसके नाम से जा रहे हो, आप मिलोगे, उसको रिप्रेजेंट कोई और कर रहा है, तो आर्टिफिशियल पर्सन हुआ। खाली बैंक एक आर्टिफिशियल पर्सन, एक संस्था है जो लोगों ने अपने प्रॉफ-, अपने उद्देश्य, अपने प्रॉफिट मेकिंग के लिए बनाई है उसको, लेकिन उसका भी रोल बन गया। आज Commerce Hub अपने आप में आर्टिफिशियल पर्सन है। अरुण शर्मा एक नेचुरल पर्सन है, लेकिन Commerce Hub आर्टिफिशियल पर्सन है। आईसीआईसीआई बैंक आर्टिफिशियल पर्सन। कंपनियां जो होती है वो आर्टिफिशियल पर्सन होती है, कंपनीज।
कोई ट्रस्ट है तो आर्टिफिशियल पर्सन है, कोई सोसाइटीज हैं तो आर्टिफिशियल पर्सन, याद रखिए ये सब आर्टिफिशियल पर्सन होते हैं। उदयपुर नगर निगम artificial person, Mohanlal Sukhadia university artificial person, क्योंकि वो आप और मेरे जैसे लोग नहीं है, वो है कानून उन्हें एक व्यक्ति मानता है कानून। आज कोई बच्चा फेल हो गया और उसको लगता है कि मैं पास होने वाला था, वो मोहनलाल सुखाड़िया यूनिवर्सिटी के खिलाफ केस कर सकता है। यानी कानून जिसको व्यक्ति मानता है, कानून की नजर में जो व्यक्ति है उसे हम व्यक्ति कहते हैं। अब कानून की नजर में तो मैं भी व्यक्ति हूं और Commerce Hub भी व्यक्ति है, कानून की नजर में तो एमएलएसयू भी व्यक्ति है, कानून की नजर में तो उदयपुर नगर निगम भी क्या है, व्यक्ति है। ये बैंक सारे व्यक्ति है, सारी कंपनियां व्यक्ति, सारे बिजनेसेस व्यक्ति है, लेकिन वो आर्टिफिशियल पर्सन। तीसरा होता है रिप्रेजेंटेटिव पर्सन, यानी बिजनेस में कुछ ऐसे लोग भी होते हैं जिनका हम नाम नहीं लिखते हैं Accounts के रूप में, उनके उनकी जगह कोई और खाते आते हैं। मतलब जैसे कभी भी किसी भी बिजनेस की अकाउंटिंग में उसके ऑनर का नाम नहीं लिखा जाता, उसके स्वामी का नाम Accounts में नजर नहीं आता है, उसको रिप्रेजेंट करने वाले अकाउंट अलग होते हैं। जैसे बिजनेस में स्वामी कोई भी पूंजी लगाएगा, कैपिटल लगाएगा तो उसे कैपिटल कहा जाएगा, पूंजी निकालेगा तो उसे ड्राइंग कहा जाएगा। तो ये रिप्रेजेंटेटिव है अकाउंट है, याद रखिएगा। तो ऑनर को कौन रिप्रेजेंट करता है बिजनेस में? कैपिटल और ड्राइंग, यानी कैपिटल और ड्राइंग के खाते देखते ही हमें किसका चेहरा सामने आता है? ऑनर का चेहरा सामने आता है। तो ये रिप्रेजेंटेटिव अकाउंट है, रिप्रेजेंटेटिव पर्सन है, याद रखिएगा, ठीक है। अब personal account में बेसिकली डेबिट और क्रेडिट किसे करते हैं, तो ये अब आपको आराम से समझना है कि भैया personal account में डेबिट किसे करेंगे? रिसीवर को, जो रिसीव करेगा, और क्रेडिट किसे करेंगे? गिवर को, जो देगा। याद रखिएगा, रिसीवर को डेबिट करते हैं, गिवर को क्रेडिट करते हैं, याद रखिएगा हमेशा। और दो ही रोल होंगे, दो के अलावा कोई तीसरा रोल तो बनेगा ही नहीं Accounts में व्यक्तियों का। कौन से दो रोल? एक रिसीवर का और एक गिवर का, याद रखिएगा, ये दो रोल ही बनने वाले हैं, ठीक है। अब दूसरे दूसरी तरीके के Accounts में बात करते हैं। दूसरी तरीके का Accounts कौन कौन से होते हैं? Real account, कौन से Accounts होते हैं? Real account. दूसरी तरीके का अकाउंट होता है real account. Real account वापस दो तरीके के होते हैं। वस्तुएं वापस वस्तुओं को आप दो कैटेगरी में बांट सकते हैं। पहली वस्तुएं होती है गुड्स, हिंदी में कहते हैं माल, और दूसरी वस्तुएं होती है एसेट्स, हिंदी में कहते हैं संपत्ति। गुड्स में और एसेट्स में क्या फर्क है बताओ? गुड्स और एसेट्स में क्या फर्क है? गुड्स वो माल होता है जिसका हम व्यापार करते हैं, जिसको हम खरीदते रहते हैं, बेचते रहते हैं, खरीदते रहते हैं, बेचते रहते हैं, जो बिजनेस की ट्रेडिंग एक्टिविटी का पार्ट है माल। ये कंप्यूटर की दुकान वाला कंप्यूटर बेचने का काम करता है, कंप्यूटर उसके लिए गुड्स है। जूते की दुकान वाला जूते बेचने का काम करता है, जूते उसके लिए गुड्स है। कपड़े की दुकान वाला कपड़े बेचने का काम करता है, कपड़े उसके लिए गुड्स है। समझ रहे हो? लेकिन अगर एक कपड़े की दुकान वाले ने फर्नीचर बनवाया अपनी बिजनेस में, तो फर्नीचर उसके लिए गुड्स नहीं है, वो एसेट है, संपत्ति है। यानी वो भी माल ही होता है, लेकिन वो हम बेचने के लिए नहीं खरीद खरीद के लेके आए हैं। आज मेरे मेरे इंस्टीट्यूट में एसी लगे तो वो मेरी एसेट है, गुड्स नहीं है, क्योंकि एसी खरीदने बेचने का मेरा बिजनेस नहीं है। तो एसेट्स में और गुड्स में क्या फर्क है? गुड्स हम क्यों खरीदते हैं? रीसेल पर्पज से, वापस बेचने के लिए। एसेट्स हम रीसेल पर्पज से नहीं खरीदते हैं, बिजनेस को एक्सपांड करने के लिए, बढ़ाने के लिए खरीदते हैं। तो होती तो दोनों वस्तुएं ही है। तो गुड्स हो या एसेट्स हो, याद रखिएगा, ठीक है। गुड्स, ठीक है, कंप्यूटर्स फॉर कंप्यूटर डीलर, वो गुड्स है, कंप्यूटर डीलर के लिए कंप्यूटर गुड्स है। Furniture for furniture business, furniture business के लिए फर्नीचर एक गुड्स हो गया। लेकिन एसेट्स कौन सी होती है जो आप बिजनेस में दूसरी फर्नीचर, मशीनें, plant, land and building, vehicles, mobile phones, computer and peripherals, printer, अलग अलग व्यापार में अलग अलग तरीके की एसेट हो सकती है, संपत्तियां हो सकती है। तो एसेट्स, ठीक है, कुछ भी हो सकता है, ठीक है, आपके लैंड एंड बिल्डिंग, फर्नीचर, मशीनें, मशीनरी, मोटर व्हीकल, ये सब एसेट्स याद रखिए, ठीक है। अब इनमें डेबिट किसे करते हैं और क्रेडिट किसे करते हैं, इसमें भी तो रूल है डेबिट क्रेडिट क्या है। इसमें डेबिट किसे करेंगे?
What comes in, जो बिजनेस में आती है। क्रेडिट किसे करेंगे? What goes out, जो बिजनेस से वापस जाती है। आ, जब आएगी तब डेबिट करेंगे, जाएगी जब खरीद के लाएंगे डेबिट करना है उसको, जब बेचेंगे क्रेडिट करना है। सी, सीधा सा सिंपल सा गणित है। अगर कोई व्यक्ति आपको कुछ दे रहा है तो आप उस व्यक्ति को क्रेडिट कर दो, अगर वो आपसे कुछ ले रहा है तो आप उसे डेबिट कर दो। पाने वाले को डेबिट, देने वाले को क्रेडिट। अगर कोई वस्तु आ रही है तो आप उसे डेबिट कर दो, जा रही है तो क्रेडिट कर दो। और तीसरी तरीके के जो अकाउंट होते हैं वो कौन से होते हैं? नॉमिनल अकाउंट, अवास्तविक खाते। ये भी दो प्रकार के होते हैं, एक्सपेंसेस और लॉसेस, खर्चे और हानियां, इनकम्स और गेन्स, आय और प्राप्तियां। याद रखिएगा। खर्चे कौन कौन से? जैसे किसी अपने स्टाफ को सैलरी चुकाई, रेंट चुकाया, एडवर्टीजमेंट का खर्चा किया आपने, ये सब खर्चे होते हैं। इनकम कौन सी होती है? सेल ऑफ गुड्स, माल बेचना, सेल ऑफ सर्विस, सर्विसेज देना किसी को, ये इनकम है। तो अगर आपके बिजनेस में कोई खर्चा हो रहा है तो आप उसे डेबिट कर लो बिना सोचे समझे, कोई इनकम हो रही तो उसे क्रेडिट कर लो, ठीक है। तो डेबिट और क्रेडिट के रूल की बात करूं तो इसमें क्या रूल है? डेबिट किसे करेंगे? एक्सपेंसेस और लॉसेस को हमेशा डेबिट किया जाता है। और क्रेडिट किसे करेंगे? इनकम और किसी प्रकार की कोई प्राप्ति हुई तो उसे क्रेडिट करेंगे। तो ये डेबिट क्रेडिट के नियम है। अगर ये नियम याद हो जाते हैं तो आराम से आप एंट्री बना सकते हो, ट्रांजैक्शन को एंट्री में कन्वर्ट कर सकते हो, ठीक है।
एसेट्स डेबिट और क्रेडिट।
हाँ, आ रही तो डेबिट होगी, जा रही तो क्रेडिट होगी। अब देखो ये डेबिट होगी या क्रेडिट दोनों हो सकती है। कोई भी चीज डेबिट भी हो सकता है और क्रेडिट भी हो सकता है, लेकिन नियम क्या कहता है आपको उसको एंट्री बनाते वक्त नियम का ध्यान रखना पड़ेगा। चलिए मैं आपको देखो एक एग्जांपल बताता हूँ, नियम से अपन बात करते हैं, ठीक है। अभी अपन नियम की ही बात कर रहे हैं। तो देखिए अब मैं आपको पहला एग्जाम्पल बताने वाला हूँ, कैश डिपॉजिटेड इनटू बैंक। अब जैसे एक लाइन है, cash deposited into SBI bank for rupees 5000। ये एक ट्रांजैक्शन लिखा मैंने, क्या लिखा? जब कोई ऐसी लाइन आप लिखते हो उसे क्या कहते हैं? ट्रांजैक्शन। अब आपको इस ट्रांजैक्शन से एंट्री बनानी, बना के बताओ। देखें एंट्री बनाने के लिए सबसे पहले तो उस ट्रांजैक्शन में छुपे हुए उन दो अकाउंट्स को ढूंढना है। अब आप देखिए, एक तो नकद कैश, कैश अकाउंट एक तो ये है और एक बैंक अकाउंट ये है। कौन सा बैंक, नाम लिखा हुआ, नाम भी लिख दो, एसबीआई बैंक अकाउंट। तो आप सबसे पहले तो किसी भी ट्रांजैक्शन में छुपे हुए उन दो अकाउंट्स को ढूंढ निकालो। कम से कम दो अकाउंट छुपे हुए होंगे, दो से ज्यादा भी हो सकते। जब आपने उनको ढूंढ लिया तो फिर आप ये देखो कि भाई वो किस तरीके का अकाउंट है। अब मुझे बताओ नकद क्या है? नकद कोई व्यक्ति है, खर्चा है, वस्तु है। नकद क्या है, कैश क्या है? वस्तु। ये एक वस्तु है, वस्तु यानी ये कौन सा अकाउंट है? real account है। और ये एसबीआई बैंक कौन है? अभी अभी बात कर रहा था मैं, ये एक व्यक्ति है, व्यक्ति यानी personal account. अब हमने क्या नियम पढ़े थे? personal account में रिसीवर को डेबिट करते हैं और गिवर को क्रेडिट करते हैं। यहां पर एसबीआई बैंक में अगर आप पैसे जाके जमा करा रहे हो तो वो प्राप्त करने वाला हुआ कि देने वाला हुआ? प्राप्त करने वाला हुआ, पाने वाला हुआ, रिसीवर है, ये रिसीव कर रहा है, याद रखिएगा इसका क्या नेचर है रिसीवर का। और हमने ये पढ़ा था वस्तुओं के खातों में कि वस्तुएं आती है तो डेबिट करो, जाती है तो क्रेडिट करो। यहाँ कैश आ रहा है कि जा रहा है? जा रहा है, आप जमा करा रहे हो वहां तो आपके पास से तो जा रहा है, तो ये जाने वाली वस्तु हो गई, व्हाट गोज आउट। तो देखिए रिसीवर को हम डेबिट करते हैं और जो जा, जाने वाली वस्तुएं होती है उनको हम क्रेडिट करते हैं। तो इससे मेरे को ये समझ में आ गया कि कौन सा अकाउंट डेबिट होगा और कौन सा क्रेडिट होगा। तो अब एंट्री क्या होगी साहब? एसबीआई बैंक अकाउंट डेबिट, ऐसे एंट्री ऐसे करते हैं अपन, SBI bank account debit, amount लिखना बहुत जरूरी होता है। और जस्ट बीच में से स्टार्ट करते हैं टू यानी क्रेडिट साइड, और टू में आप कैश लिख दोगे और पाँच हजार लिख दोगे। ये आपका एंट्री का पैटर्न है। इंग्लिश में, इंग्लिश का एक तरह से जेड का पैटर्न बनता है। ये देखिए ये बन रहा है, ये ये जेड बन रहा है, तो ये एंट्री हो गई, bank account debit to cash. अब ये नियम से हुई है, अंधाधुंध नहीं हुई, अंदाज मार नहीं हुई है। एंट्री हमेशा किससे बनती है? नियम से बनती है, रूल से बनती है। शुरू शुरू में सबको दिक्कत होती है, जो कॉमर्स में इलेवेंथ में जब ये चीजें पढ़ाई जाती है तो उसको भी दिक्कत होती है। फिर बाद में अलग बात है, वो दो साल बाद चौड़े होते हैं कि हाँ हमें तो आता है। आर्ट्स वालों को तो बेचारों को पहली बार पढ़ेगा तो उसको भी दिक्कत होगा। टेंथ के बाद सारे लोग पहली बार ही पढ़ते हैं ये चीजें, तो उनको शुरू में दिक्कतें होती है और थोड़े टाइम ही होती है, क्योंकि जब आप रिपीटेटिव नेचर में बार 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 प्रैक्टिस करते हो, पहले तो आपने छह की छह चीजें याद कर ली, पाने वाले को डेबिट करते हैं, आने वाली वस्तु को डेबिट करते हैं, एक्सपेंसेस को डेबिट करते हैं, देने वाले को क्रेडिट करते हैं, जाने वाली वस्तु को क्रेडिट करते हैं, इनकम को क्रेडिट करते हैं। इसको अच्छे से लर्न कर दिया और फिर आप हर ट्र-, कुछ ट्रांजैक्शन में से Accounts को ढूंढ ढूंढ के उनके नेचर्स और वो उसमें किस उसको क्या करते हैं क्या नहीं करते हैं, ये करोगे तो आप आराम से एंट्री बना सकते हो। रट के भी काम हो सकता है, लेकिन रटने वाला आदमी एक न एक जा, एक न एक दिन जाके स्टॉप हो जाता है, रुक जाता है। लेकिन अगर समझ के काम करते हो तो थोड़ा समय लग सकता है, लेकिन जिंदगी में कभी फिर उसके ब्रेक नहीं लगते। तो अगर एक बार ये चीज़ समझ में आ गई और एंट्री बनाना सीख गए तो फिर आर्ट्स कॉमर्स साइंस कुछ फर्क नहीं पड़ता। सारा खेल इसी पे डिपेंड है। किस पे? एंट्री बनाने पे। किस पे? एंट्री बनाने पे। तो आज की क्लास में इतना काफी, ये सारे नोट्स लिखना। कल हम पूरी तरह से प्रैक्टिस करेंगे इसकी। अगली क्लास में मैं आपके सामने ट्रांजैक्शन लिखूंगा, हम ढूंढेंगे उनमें से Accounts और उनके नियम के अनुसार हम एंट्रीज बनाते चलेंगे। करेंगे ना क्या नहीं करेंगे? Thank you so much.